हालो फ्रेंड्स असलावलेकम वेल्कम बैक टो माई चैनल आई होप आप सब लोग ठीक होंगे अलहमदुलिल्ला हम लोग भी यहां ठीक है आई होप आप लोगों को मेरे वीडियो भी पसंद आ रहे होंगे और मैं पूरी कोशिश कर रही हूं आप लोगों के साथ अच्छे स अच्छे वीडियो को बनाऊं तो बस मुझे आप लोगों का सपोर्ट चाहिए प्लीज आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए ज्यादा से ज्यादा मेरे वीडियो को शेयर कीजिए जैसे कि मैं आप लोगों को अपने लास्ट वीडियो में बताई थी कि मैं किस तरह से अपने सब्जियों को बॉक्स में रखके स्टोर करती हूँ तो बस यहां भी वही कर रही हूँ अलरड़ी सारे बॉक्स में स्टोर है तो मैं अपनी फ्रिच क्लीन करके सबको प्रॉपरली अरेंज कर रही थी तो सोचा आप लोगों को भी बता दू तो यह ऐसे बॉक्स है ऐसे मेरे पास तीन चार बॉक्स है यह बॉक्स मैंने खमसा रि होती है तो मुझे बहुत आसानी हो जाती है मैं यहां इजान कड्रस और अपने लिए हीजाब वेल बाहर निकाल के रखी हूं क्योंकि आज हमें बाहर जाना है हम लोग जा रहे हैं अत्याफ मॉल अत्याफ मॉल में लूलू हाइपर मार्केट है तो बस हम लोगों को वहां से कुछ चीज़े पर्चेस करनी थी तो हम ल लूग पर्चे दिहूं आपको वीडियो के एंड में बाई बाई झाल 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 वीडियो नहीं निकाली हूँ क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाता था इस वज़े से मैं थोड़े चीजे जो एक्स्ट्रा ग्रोजरी के अलावा हम लोगों ने दूसरे चीजे जो बै की है मैं वही आप लोगों को दिखा रही हूँ जैसे कि वह वाल डेकरोश स्टिकर है मुझे पसंद आए तो मैंने दो स्टिकर सैंपल के लिए ले ली थी बस मैं उसको लगाओं की कहां लागोंगी नहीं पता है बेडरूम में या लिविंग रूम में मुझे नहीं पता अगर मैं लगाओंगी तो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊंगी और में च स्टाइल मैं में में मताइं लूलू में मिलती है एस हैज़ माने मिलती हृष यह किछन फॉल स्टिकर है किचन स्टोर के पीछ लगा है माँपता है मैं लगाओंगी कुछैनर बॉक्स एप्टेनर भॉक्स को बाहर गए तो पैक कर लेके जा सकते हैं तो बस इतने सी ही ग्रोजरी शॉपिंग थी जो मैं आप लोगों को नहीं दिखा रही हूँ आप लोगों को ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज आप लोग मेरे इस वीडियो को ज्यादे से ज्यादे शेर कीजिएगा और फिर मिलती हूँ मैं आपको अगले वीडियो में जब तक के लिए टेक केर अलाहाफेज